हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ bholi और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cookwith bholi में। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी moongdal ka halwa। तो अगर आप भी moongdal ka halwa खाने के लिए शादी या पार्टी का वेट करते हैं तो आज के बाद आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हम इसे घर में ही बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम मेहनत के साथ में इसे बना करके तैयार कर लेंगे। तो इसे देख कर के आपके मुंह में भी पानी आया ना, तो पानी को कंट्रोल कीजिए और इसे खाने की तैयारी कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए मैंने एक कटोरी मूंग दाल ली है और ये बिना छिलके वाली मूंग दाल है। इसे हम कपड़े पे रखेंगे और इस तरह सूखे ही पोंछ लेंगे। तो इसे मैंने धोया नहीं है। इस तरह पोंछने से इसके ऊपर में जो भी डस्ट या पाउडर वगैरह होगी ना, वो निकल जाएगी आसानी से। तो अच्छे से आप इसे पोंछ लीजिए और एक मिक्सी के जार में इसे डाल देंगे हम। और इसका एकदम फाइन पाउडर बना करके हमें तैयार करना है। तो लीजिए, मूंग दाल हमारी पीस करके तैयार है। इसे हम एक कढ़ाई में डालेंगे और लगभग चार टेबल स्पून यहाँ पर मैंने घी डाला है। इसी के साथ ही इसे भूनते जाएंगे तो ये रोस्ट भी हो जाएगी थोड़ी सी और ये जो घी है वो भी मेल्ट हो जाएगी साथ ही साथ। तो लीजिए, घी मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है। तो इसे इसी तरह चलाते हुए हमें दस मिनट के लिए भून लेना है। और इसका कलर देखिए कंटिन्यू चेंज होता जाएगा। तो फ्लेम को आप हाई या मीडियम भी कर सकते हैं और इस तरह कंटिन्यू आप इसे चलाते रहिए जब तक कि ये अच्छा ब्राउन कलर का ना हो जाए। और लीजिए, दस मिनट हो गए हैं इसे भूनते हुए मुझे। और इसका कलर बहुत ही प्यारा सा आ चुका है। तो अब यहीं पर हम जिस कटोरी से मैंने मूंग दाल लिया था उसी कटोरी से दो कटोरी यहाँ पर दूध डाल देंगे। तो देखिए, जैसे ही मैंने दूध डाला है एकदम गाढ़ा सा हो गया है फूल करके। तो यहाँ पर एक कटोरी दूध और डाल देंगे। और इसी के साथ ही जिस कटोरी से मैंने मूंग की दाल ली थी उसी कटोरी से आधा कटोरी या स्वाद अनुसार शक्कर डाल देंगे। और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहे। तो लीजिए, इसे चलाते हुए हम इसे पका लेंगे। तो ये मूंग की दाल है और जो भी दाल हम लेते हैं ना उसे अच्छे से पका करके लेना चाहिए। तो आप इस तरह चलाते रहिए, ये फूल करके एकदम दानेदार हो जाएगी। और देखिए उबलने लगी है। तो यहीं पर हम तीन टेबल स्पून घी और डाल देंगे। अभी ये सूखी सूखी सी लग रही है ना देखने में एकदम। और यहाँ पर चार टेबल स्पून मैंने मिल्क पाउडर लिया है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप दूध की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं, या आपके पास अगर खोया है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो लीजिए, कंटिन्यू इसे चलाते रहिए और ये अच्छे से पकने लगी है।
और जैसे ही आपको ड्राई लगे ये देखने में तो आप थोड़ा सा घी इसके ऊपर और डालते जाइए धीरे धीरे करके। तो जब हम मूंग दाल का हलवा बनाते हैं तो जितना हमने मूंग दाल लिया है उतना ही इसमें घी डल जाता है। और जैसे ही अच्छे से भूनती है, सारा घी अलग हो जाती है इसमें से। अब एक कढ़ाई में हम एक चम्मच घी डाल देंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स है कटे हुए, इन्हें हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो दो तीन मिनट के लिए आप इसे रोस्ट कर लीजिए और निकाल करके रख लीजिए अलग से प्लेट में। तो आधा ड्राई फ्रूट मैंने यहाँ पर हलवा में डाल दिया है और आधा रख लिया है बचा करके ऊपर से गार्निशिंग के लिए। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही स्वादिष्ट सी मूंग दाल का हलवा। तो है ना इसे बनाना बहुत ही आसान। I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।